हेलो गाइज वेलकम बैक एक और ट्रेवल ब्लॉग में और मैं अभी जा रहा हूँ तेही एरपोर्ट टर्मिनल थ्री और वहां से मेरी फ्लाइट है अलमाटी के लिए फिर अलमाटी से तासकेंट और फिर तासकेंट से जलालबाद कि यह यह तो मैं ने बोर्टिंग पास ले लिया और अभी लोग गयत नमर 14 बी के तरफ जा रहे हैं और अभी वाई की समान जो है वेट का वो मैं तो एक दो चीजिए एक्स्ट्रा था तो वो एरेंज करने में थोड़ा हो गया और गलती से एक फूड पेकेट मेरे बैग में लए गया तो अभी कस्टम में ज़े उन्हों हने बोला क्या है आपके बैग में तो मैंने का कि यह फूड पेकेट एक चिप्स था और एकॉरलि 30 सी डिटेक्टिंग मशीन थी उन्होंने वापस कर दिया मैं तो डर गया था क्योंकि धेड़ सारे मसाले लेकर आया हूं और खाने के आइटम्स तो इस वजए से और इस बार ये कुछ शॉप्स जो है नए दिख रहे हैं यह नए दिख रहे हैं या मैंने पहली बार देखे है यह यहां पर बाकी तो एज वीजुवल जो सारे स्वॉप्स थे गाईज आप लोग देख सकते हैं क्रिकेट के फैन यह हमारे क्रिकेट के फैन है और देख सकते हैं यह सिर्लंका मैं जीच चुकी है अरे बहाई इंडिया हार गया चलो ना इसको खुसी है कि पाकिस्तान हमें भी खुसी है सिर्लंका जीती है यस गाईज लुक अद प्राइस फिस चॉकलेट इस इस अल्मोस्ट बाउट फॉर्टिन गेट नमर फॉर्टिन बी से और अभी जो हमारी फ्लाइट थी वो है एर अस्थाना बटेट करेंगे तो फॉर्टिन गेट नमर फॉर्टिन बी यह रस्थाना में एक प्रॉब्लम हो गया कि मैं दो हैंड बैग लेका था बट एक ही हैंड बैग वो अलो कर रहें और हल्दी राम अगेर इस बार अलो नहीं कर रहें पर अब लेके जा सकते हैं अगर आपका काम बन जाए तो तो गाइस जैसा कि मैंने बताया था कि जिन्ह अगर आप नेक्स्ट कुछ दिनों में एर अस्थाना से ट्रेवल कर रहे हो तो आप हल्दी राम मत क्यारी करना अगर आपके पास वेट कम है तभी आप हल्दी राम क्यारी कर सकते हैं वरना आप नहीं कर सकते कि अभी थाल भाइस आप हल्दी राम कर सकते हैं तो तो आप हल्दी राम क्या बंग झाल है तो खालो तो फाइनली हम लोग फ्लाइट में बैठ चुके हैं और यह इधर हमारे फ्रेंड्स और जो इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन है यही किये जंद अगर आप रिसेंटली अगर आप एर अस्ताना से आ रहे हैं तो केबिन बैक का थोड़ा इसु कर रहे हैं लोग थोड़ा केबिन बैक से जादे ना केरी करें और कोई भी खास करके हल्दी राम केरी ना करें वांके छोटा मोटा कोई समान हो जो बैग में आ सकता है वो आप कर सकते हैं अला कि उसका भी कई वेट कर रहे हैं बहुत ज़्यादा इस बार पहले ऐसे कभी एरस्थाना से में ट्रेवल क क्यां ऐसा नहीं हुआ अब इस बार होड़ा है तो अमीद करता हूं कि आप जो है एक ही तैक करें ताकि आपके लिए आसानी हो अभी हम लोग हैं डेली में और हमारा पहला स्टॉपेज जो है वह है अलमाटी जो कि किर्गिस्तान के नियर्भाइ कंट्री है पहले हम लोग वहां पर जाएंगे वहां पर हमारा वेटीं है चार आवर का अब आप अब अब लिक आए अब इस बार जो कुछ नई चीजा में देख रहा हूं वह कि जो पहले इंफोर्मेशन सामने से रोस्तिस देती थी अब वो डिस्प्ले पर आता है जैब देख सकते हैं सीट की जारे कुछ दिखाया जा रहा है दर यह थोड़ा सा नया इंट्रेस्टिंग है पट पहले जो यह रोस्तिस करती थी यह दो दूआरा आगे दो दूआर पीछे तो इत वास इंट्रेस्टिंग जो नियु अज़ए तो बाहीर स्थाना जीज़ गुड़ार लाइक टीज़ा चलिए हमारी जलनी शुरू हो गई है यह दूसरी बार है जब मैं रात में सफर कर रहा हूँ पहली बार मैं मेरे दोस्त जो है दुबई से जो बिस्केग आ रहे थे तब जो है रात में सफर किये थे कि आस्ट टाइम क्या हुआ ना कि सीट में को मिली विंडो वाली बड़ एक वहां पर मैडम आ गई और उन्होंने कहा कि कैनाई सीट है तो मैंने अपनी सीट उनको दे दी बड़ और तब ही मैं जो नाइट स्काइव था वो रिकॉर्ड ने कर पाता बस इस टाइम मैंने और लेडी टिकट लेते समय ही विंडो सीट बुक कर दी थी ताकि में को कोई परिषानी ना और इस बार मैंने सोच यह था कि कोई भी विंडो वाले सीट नहीं जाए ओपर से अच्छा दिखता है सहर ना दिल ली कि अब रात के तीन बज रहे हैं और फाइनली मील आ गया है और मैंने पहले ही वेज मील सेलेक्ट कर लिया था तो प्रोब्म में था और इस मील में है कि लचाबल जैसार मैं देख पार हूं एक ब्रेड है सेलेड है एक मुल का बटर भी मिला है और एक योगर्ट का डपा है खाना काफी अच्छा था पहले भी एरस खाना का खाना अच्छा था पिछले बार तो जब मैं सबर गया था तो गाजर का हलवा भी था बट इस टाइंग अगर बात करें तो पता नहीं क्या है यह पुली बिर्यानी टाइप दिख रहा है पहुच चुका हूं अलमाटी में अलमाटी में हमारा लेवर है और मेरे साथ बैठे हैं दिवी और इधर बैठे हैं तुगम स्थरी यह अधर का लेवर है अलमाटी एंड नौचालिस में हमारी यहां से फ्लाइट है दस बज़े हम लोग तास्कन पहुचेंगे कि यहां सुबह के कुत टाइम घर हो रायं गुरो साथ बज रहे है सुबह साथ बजय लोग यहां पर जो रेटिंग सेंटर है जो ओवर का वहां पर है और वेट कर रहे हैं अपनी अभी हमारी फ्लाइट का जो की नौचालिस में यहां से निकलेगी पास्केंग के गाई जी वो सामने जो है कुमार सानो जी हैं अभी उनसे मुलाकात हुई एक फोटो हुआ तासकेन में उनका उनका कंसर्ट है अगर कोई तासकेन में है तो जाके जिरूद देखें अब हम लोग फ्लाइट में बैठ चुके हैं और इस फ्लाइट में हमार सानो भी जा रहे हैं जो कि बिजनेस क्लास ने बट आगा और यह फ्लाइट अभी खुलेगी अब हो रहा है दस सुबह के दस बज़रे हैं और हमारी टेक आफ कर चुकी है तासकेन के लिए अब है अब है अब है अब है आप से एई अब है अब करें लोग निकल चुके हैं और अबने दो टेक्सि कड़ी है और पर बंदे का इन लोगों ने 20 डॉलर्स चार्ज किये हैं अलांकि यह थोड़ासा कोशली है अगर आप एरपूर्ट आ रहे हैं तो मैं सबसे पहले वहां से बस स्टॉप पे जाए जहां पे यह टेक्सी स्टेंड वहां पे से टेक्सी ले तो वह आपको सस्ती बढ़ेगी और अगर इससे आ in the downtown going towards the border and the weather is too bad too bad hopefully we can reach our home tonight hopefully so finally guys मैं पहुंच गया हूँ जलालबाद और तास्केंट जो रुखने का प्रोग्राम था वो due to unavoidable circumstances मुझे प्लैन चेंज करने पड़े थोड़े और अभी मैं अपने दोस्त के यां रुका हूँ और फ्लैट अभी ढूंडूगा फ्लैट अभी मुझे मिला नहीं है यहां पर और क्योंकि अभी काफी students आ गए हैं तो थोड़ा सा रस है यहां पर फ्लैट के लिए अभी जर्नी कहूं तो सही था तासकन ना घूम पाने का थोड़ा दूख है बट क्या कर सकते हैं अभी यहां पर आ गए हैं तो अभी classes वगएर आज classes थी तो सुबह सुबह classes गया इकी class ते आना कि बट कल से classes regular हो जाएगी और से classes भी बीस से चाल हुआ है तो अभी बाकी अब जो है देखते हैं नया फ्लैट मिला तो फिर वह भी दिखाऊंगा आप लोगों को बट अभी तो फिलाल अपने दोस्त के यहां पर हूँ चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में सी यू दस्वेदानिया